बोलिए सदगुरुदेव की।
जय।
बिन देखे उस देश की बात करे सो कूड़, आप तो खारी खाते हैं बेचत फिरे कपूर। कभी कभी कुछ मत मतांतरों की पुस्तकों का पर विवेचना करने पर एक आश्चर्य होता है। क्या सतलोक की व्याख्या करते हैं वो कि वहां एक सिंहासन पर Kabir Sahib बैठे हैं? नहीं नहीं नहीं, वहां कैसा सिंहासन है? कुछ लोग कह रहे हैं नदियां बह रही हैं, झरने सुंदर सुंदर है। कहाँ की बात कर रहे हैं मेरे भाई? पानी नहीं, पवना नहीं, धरती और आकाश, आप बात कहाँ की कर रहे हैं? ऐसे लोग भ्रमित हो जाते हैं। फिर कुछ ऐसे तथाकथित लोग आते हैं वहां का कहते हैं हम सतलोक गए थे, ऐसा ऐसा है। मैं कहता ठीक है, तुम्हारा सतलोक स्पेशल है कोई। साहब ने कई जगह इसका वर्णन किया। वो घर सबसे न्यारा, हाँ वो घर सबसे न्यारा, जहां पूर्ण पुरुष हमारा, जहां नहीं दुख सुख सांच झूठ नहीं, पाप न पुण्य पसारा, अबदु बेगम देश हमारा। इसमें भी साहब ने हजारों जगह उस देश का वर्णन किया है। विडंबना यह है, भोले भाले लोग उलझ जाते हैं ऐसे मत मतांतरों में, उनको नहीं पता है। बिन देखे उस देश की बात करे सो कूड़, आप तो खारी खाते हैं बेचत फिरे कपूर। जहां नहीं दुख सुख साच झूठ नहीं, पाप न पुण्य पसारा। पाप और पुण्य दोनों नहीं, पाप पुण्य यह दोनों बेड़ी, एक लोहा एक कंचन केरी। लेकिन संसार में कृत करना है, कर्म इस शरीर का की वृत्ति, शुभ कर्म फल रहे तो करके करना है, फल की इच्छा रहे तो करके। वह न पाप है न पुण्य है। जहां पुण्य का अस्तित्व है वहां अवश्य पाप रहेगा। जहां रात है वहां अवश्य अंधकार होगा। नहीं दिन रैन चंदन सूरज बिना ज्योति उजियारा। वह बिन बादल जहां बिजली चमके, बिन सूरज उजियारा। अबधु बेगम देश हमारा। बड़ी सुंदर व्याख्या है, आप इसी से अंदाज लगाओ। हमारे शास्त्रों में कुछ वर्णन है सरगुण निर्गुण भक्ति का, वो भी गलत नहीं है।
मुझसे किसी सज्जन ने एक सवाल पूछा, जो श्राद्ध करते हैं इसकी वास्तविकता क्या है? भाई साल में एक दिन पितृतर्पण करके कन्या को ब्राह्मण को भोज, भोजन खिलाया, तो बाकी क्या होता है? मैंने कहा आपने प्रश्न किया, ध्यान से सुनना। जब पृथ्वी पर एक दिन होता है, पितृलोक का, पितृलोक का एक दिन इस मृत्युलोक के एक साल के बरोबर होता है। इसलिए उनको जो तर्पण करके आहार दिया जाता है वो समझो रोज उसे दिया जा रहा है। साहब ने इस पर बड़ी अच्छी व्याख्या दी है। आप दूर न जाओ, धरती के चौदह दिन के बरोबर चंद्रमा का एक दिन होता है। वो तो बहुत दूर भी नहीं है, तीन लाख अस्सी हजार चार सौ किलोमीटर है। और इसी चौदह दिन के कारण मलमास आ जाता है, उसको खटमास भी कहते हैं। अंग्रेजी और हिंदी में ये अंतर है। हमारी काल अवधि चंद्रमा से ली जाती है, तो क्यों ना पितृलोक का फिर छह महीने, एक दिन धरती के बरोबर छह महीने का होगा। प्रमाण सामने है, गोष्ठियों में प्रमाणित किया जाता है, द्वंद्व नहीं की जाती है। प्रतिस्पर्धा गलत नहीं है, वो एक उन्नति की सीढ़ी है, पर प्रतिद्वंद्वता बहुत गलत है, वो एक हिंसा का आयाम है। इसलिए प्रतिद्वंद्वता से बचना चाहिए। जाने बगैर किसी के दोष को बोलना भी गलत है। इस प्रकार से साहब ने एक शब्द कहा, जब ब्रह्मा जी का एक युग, एक दिन होता है, पृथ्वी का एक युग खत्म हो जाता है। इसी तरह ब्रह्मा जी का विवरण है एक शब्द में, मुझे पूरी तरह ध्यान नहीं है। तब विष्णु जी का एक अवर होता है। कई प्रलय हो जाती है, शिव जी का मात्र एक दिन होता है। साहब क्या कह रहे हैं? कोटिन ब्रह्मा गए सराय, मोरी एक पलैया, यानी सतलोक का एक पल होता है। हालाँकि वहाँ समय तो है नहीं है। ये सब अद्भुत कहानी है, इसमें वास्तविकता है। सूर्य नहीं है, न ज्योति है, जहाँ रैन भी नहीं है, दिन भी नहीं है, दूर न जाए। मैं अक्सर जाता रहता हूँ ब्रिटेन में भी, अमेरिका, कनाडा। तो ब्रिटेन में लिस्टर में आप मानेंगे रात होती नहीं है। आप कहेंगे गप मार रहे हैं। पता है क्या होता है? अधिक से अधिक ऐसा होता है जैसे सुबह सूर्य उदित होने वाला हो तो न अंधेरा होता है न प्रकाश होता है, ऐसा वातावरण होता है। मेरे लिए वो एक कमरा है वहाँ, जब मैं पर्दा हटा कर देखता हूँ रात का एक भी बज रहा है, लेकिन ऐसा लगता है जैसे सुबह होने वाली है। मैं ट्रेन में यात्रा कर रहा था, कुछ माताएँ बहनें ब्रिटेन से आई थी, वैष्णो देवी जा रही थी, उनकी सीटें नहीं थी, मैंने बैठने की जगह दी। मेरा बर्थ बुक था, तीन चार थी, मैंने कहा बैठ जाओ कोई बात नहीं। वो लुधियाना से बैठी, थोड़ी बातचीत हुई। मैंने उनसे पूछा कि वहाँ का क्लाइमेट कैसा है। बोला वहाँ सिर्फ पंद्रह मिनट की रात होती है।
बाकी दिन होता है। उन्होंने कहा, मैंने पूछा, फिर आप लोग सोते कैसे? बोला, बहुत डार्क कलर के पर्दे हमने अपने घरों में लगाए हैं। एक कृत्रिम अंधकार का हम सृजन करते, उसमें सोते हैं। नींद अज्ञान की द्योतक है, इसलिए नींद अंधकार में ही आएगी। एक छोटा बालक था, मात्र छह सात महीने का। माँ जब उसे सुलाती थी दिन में, तो इस तरह वो आंखों से एक इशारा करता था बल्ब की तरह। इतना इंटेलिजेंट था, इसको बुझाओ। तो बंधुओं, वर्णातीत है वो लोग, मैं ये कहना चाह रहा हूँ, शब्दातीत है। वहाँ रात और दिन नहीं होता, वहाँ ऊब नहीं है, वहाँ मन नहीं है। और हजारों शब्दों में साहब ने उस लोक का वर्णन किया है। अबदु बेगम देश हमारा, वेद कितेब पार नहीं पावत, कहन सुनन से न्यारा है। चौंकाने वाली बात है, वेद कितेब पार नहीं पावत, कहन सुनन से न्यारा है। वेद कितेब पार नहीं पाए, कहन सुनन से न्यारा। चंद्र नहीं सूरज नहीं, वाह, नहीं then दिन रैन चंद्र नहीं सूरज, बिना ज्योति उजाला। हाँ, फिर ये कैसा प्रकाश है? इसका वर्णन साहब क्या कर रहे हैं वाणी में। अद्भुत ज्योति पुरुष की काया। अब हम यहाँ पर जब ज्योति का उल्लेख आता है तो कृत्रिम कृत्रिम ज्योतियों को देखते हैं। अब सूर्य में प्रकाश क्यों है? क्योंकि उसमें गैसें हैं कुछ ऐसी। सूर्य कई गैसों का समूह है। आप देखते हैं, आप यहाँ गैसें जलाते हैं आप भोजन के लिए, तो उनमें से निकलती है अग्नि, अग्नि में रोशनी है और तापमान बहुत हाई है वहाँ। इस प्रकार से चंद्र सूर्य नहीं वहाँ, और नहीं तारे हैं, नहीं रैन है, न दिवस है। आगे क्या कह रहे हैं? वेद कितेब पार नहीं पावत, कहन सुनन से न्यारा। वेद तो भैया वेद कितेब कुरान बोला वो भी पार नहीं पा रहे, कहन सुनन से न्यारा है। जो पहुंचा जानेगा वही कहन सुनन से न्यारा है। जहां नहीं ज्ञान ध्यान नहीं, जब तक वेद कितेब न वानी।
करनी धरनी रहन गहनी, ये सब यही हिरानी वही हिरानी। वहाँ ऐसा कुछ नहीं है। वाह। आत्मा की व्याख्या में भी आता है, वो निर्द्वंद है, इन सब कार्यों से परे है। न जन्मती है, न मरती है, न भूख लगती है, न प्यास लगती है, वैसा ही वो देश है। ओहंग सोहंग, अड़ा उड़द नहीं, श्वास लेत ना कोई। वाह। श्वास लेत ना कोई, ओहंग सोहंग नहीं है वहाँ। मूल न फूल, बेल नहीं बीजा, बिना वृक्ष फल हुई। अचरज है। अवधु अद्भुत देश हमारा है, अद्भुत है। तह के गए बहुर न आवे। बेगम देश हमारा है, जहाँ का गया फिर वापस नहीं आता, वहीं सदा आनंद होते हैं वह घर, कहन सुनन से न्यारा है। हजारों जगह पर उल्लेख करके कह रहे हैं, हंसा तू तो अमर लोक का पड़ा काल बस आई। पांच पच्चीस तीन का पिंजरा ये शरीर, तामे तुह राखा फरमाई। जो शरीर की हैबिट है, आत्मा का उससे कोई संबंध नहीं है, ये तो शरीर की हैबिट है। पांच तत्व है, इसकी पच्चीस प्रकृतियां, हर तत्व की पच्चीस प्रकृति है। जल की पच्चीस प्रकृतियां, पांच प्रकृतियां, रक्त, खून, थूक, मूत्र, बीज, थूक, मूत्र, पसीना, रक्त और बीज। इसी से वासना आ रही है, इसी से वासना उत्पन्न हो रही है। ये तो हमारे शरीर की वृत्ति है, हमारी आत्मा का इससे कोई संबंध नहीं है। अग्नि की पांच वृत्ति है, देखिए पच्चीस, पांच पच्चीस तीन का पिंजरा, तामे तो राखा फरमाई। अब पांच तत्व, अग्नि तत्व से भूख, प्यास, आलस्य, निद्रा, जम्भाई, नींद आ रही है। क्या पिंजरा बनाया हंसा, ये पिंजरा नहीं तेरा। पांच पच्चीस तीन का पिंजरा, तामे तो राखा फरमाई। पांच तत्व, पच्चीस प्रकृति, तीन गुण। इसलिए जब रजोगुण प्रमुख होता है शरीर में तो आप अलग सोचते हैं, तमोगुण आता है आप बहुत नेगेटिव होते हैं, सतोगुण आता है तो आपके विचार थोड़े उत्तम होते हैं।
रस्तम सत, ये तीन। पाँच पच्चीस तीन का पिंजड़ा, तह में तोहे राखा भरमाई। बस वायु की प्रवृत्ति है, सुकड़ना, पसरना, बल लगाना, बोलना, सुनना इत्यादि। इस तरह काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार आदि आकाश की वृत्तियाँ। तो इन सब का संचालक है मन। इसकी कमांड पूरी मन है। कितना साफ साफ साहब बोल रहे, संतो तन खोजे मन पाया, तन ही मन है, इंद्री मन है, देव निरंजन सकल शरीरा, तामे भ्रम भ्रम रहल कबीरा। इंसानों के अगर कर्मों की तरफ हम थोड़ा दृष्टिपात करेंगे तो सब मानसिक कार्य हो रहे, आत्मनिष्ठ कोई भी नहीं है। इसलिए इसमें आत्मा फंसी है। ये बहुत दुखदाई है। हमारी आत्मा का कर्म के क्षेत्र से कोई संबंध नहीं है। ये तो इस पंचभौतिक शरीर की प्रवृत्ति है। और इतनी बारीकी से बैठ करके सुषुम्ना के अंदर मन पूरे काम कर रहा था। क्या बात है साहब की वाणी में, कितनी गंभीरता है। मन जागे, मन सोए, मन लेवे, मन देवे, मन हंसे, मन रोए, मन के रहे ये सकल पसारा, मन से दूजा और न आना, और आपका बैरी मन से और कोई भी नहीं है। ये सब मन केर पसारा। इसलिए बड़े बड़े गंधर्व, ऋषि, मुनि, तपस्वी, देव आदियों को ये नचाता है। पीर पैगंबर कुतुब औलिया, काल निरंजन सबको दलिया, गण गंधर्व ऋषि मुनि और देवा, सब मिलकर है मन ही की सेवा। सिद्ध साधक और जोगी जत्ती, मन को समझ न पाए रत्ती। जाए निरंजन माए समावे, आगे का कोई भेद न पाए। यही तो बात अड़ रही है ना। ये जितनी भी उपासना पद्धतियां ये निरंजन की है। यहीं पर संतत्व की धारा और उपासना पद्धतियों में बड़ा मतभेद आया, लेकिन जो विवेकवान लोग हैं इस बात को समझते हैं। कह रहे ओहंग सोंग, सोंग भी नहीं है, अड़ा उड़द नहीं, श्वास लेत ना कोई, मूल न फूल बेल नहीं बीजा, मूल भी नहीं, फूल भी नहीं, बीज भी नहीं।
क्या बात है। बिन बादल जहाँ बिजली चमके, बिन सूरज उजियारा, बिन सीपी जहाँ मोती उपजे। वाह, क्या इतना सुंदर अलंकार से साहब ने इन वाणियों का उल्लेख किया। आप विचार करें अपनी वाणी में एक जगह साहब कह रहे हैं, बस कागज में छुओ नहीं, कलम गही नहीं हाथ, चारों युग का महात्म कबीर मौखिक जनाई बात। न जाने कितने लोग Kabir Sahib की थ्योरी पर पीएचडी किए हैं, नानक देव जी पर न जाने कितने लोग पीएचडी किए हैं, संतों के ऊपर न जाने कितने लोगों ने पीएचडी किए हैं। जरूर उनके पास कुछ अध्यात्मिक चीजें हैं। कबीर एको जानिया तो जाना सब जान, कबीर एको जानिया तो जाना सब जान, कबीर एक न जानिया सब जाना जाना जान। आगे कह रहे हैं, मूल न फूल बेल नहीं बीजा, बिना वृक्ष फल होई, नहीं निर्गुण नहीं सरगुण भाई, नहीं सूक्ष्म स्थूला। बड़े बड़े विद्वान Kabir Sahib को निर्गुण उपासक बोलते हैं। निर्गुण नाम निरंजन राई, कहे कबीर किस किस को समझाऊं, सब जग अंधा, कहे कबीर मैं किस किस को समझाऊं। सब जग अंधा, सबको लगल बा पिटवा का धंधा। अब वो उसको Kabir Sahib को निर्गुण उपासक बनाकर बैठे हुए हैं। जो विद्वान है वो समझते हैं कि ये कितने भ्रमित लोग हैं। नहीं निर्गुण नहीं सरगुण भाई, नहीं सूक्ष्म स्थूला, ना अक्षर ना अविगत भाई, ये सब जग की भूला। जहां पुरुष तहां कुछ नहीं भाई, कहे कबीर हम जाना, मेरी सैन में लखे जो कोई पावे पद निर्माण। सैन इशारे को कह रहे हैं। अब यहाँ साहब पता है एक बात बड़ी पते की बोल रहे हैं, तन थिर मन थिर वचन थिर, सुरत निरत थिर होए, कहे कबीर ता पलक को कल्प न पावे कोई। वही तन स्थिर हो मन स्थिर हो।
वो एक पल कालांतर की साधना से भी ऊपर है। सुरत मिलाओ नाम में परखो टकसारा। अब नाम या शब्द आता है तो लोग अनहद को स्थापित करने लगते हैं। नहीं भाई, संतोष शब्द शब्द से न्यारा। और नाना मत मतांतर इसी धुनों को अंदरे का कहे कबीर ये जग अंदरे का हाथी, सच्चा परमात्मा बोलते हैं। जब मैंने इन रहस्यों से पर्दा उठाया तो पता है अब क्या है, वो पुरानी किताबें स्टाइल से मंगाकर अब मेरे वाली थ्योरी को लिख रहे हैं। ठीक है, चलो कम से कम अकल तो आ गई ना। बिन रसना का जाप है सबहिन से न्यारा, यानी वो जाप बिना रसना जीव को कहते हैं। कैसा जाप है फिर, अजपा। पर आगे साहब क्या करें, जाप मरे अजपा मरे, अनहद भी मर जाए। सुरत समानी शब्द में ताको काल न खाए। इससे सिद्ध हो रहा है शब्द जो है अनहद नहीं है। साहब तो साहब कह रहे हैं ना, जाप मरे अजपा मरे, अनहद भी मर जाए, सुरत समानी शब्द में उसको काल न खाए। फिर कौन सा शब्द है? सो तो शब्द विधेय है, लिखा न जाए पढ़ा न जाए। बिन रसना का जाप है सबहिन से न्यारा, बातन भक्ति ना बने नहीं रीझे करता रहा। सिर्फ इनसे नहीं, कुछ लोग क्या करते हैं, गोष्ठी करते हैं, वाद विवाद करते हैं। क्या ये चौपाई रामायण में कौन से कांड में है? अरे छोड़ यार भाई, अठारह हजार कुछ चौपाइयां हैं, ये तो एक मेमोरी की टेस्ट ले रहे हो तुम ना। और जो चुनी चुनी चीजें वो बोलेंगे, अगले को उसका पता नहीं। आपके पास कुछ ऐसे प्रश्न होंगे मेमोरी में जो मुझे नहीं याद है, मेरे पास ऐसे हजारों वो शब्द हैं जिनका उत्तर कोई नहीं दे पाएगा। ये, ये विवाद नहीं है, ये गोष्ठी नहीं है। हमें जटिलता से, से सरलता की तरफ चलना है। तन मन गुरु को सौंप दो तब पावो दीदारा। अब हर जगह एक बात आ रही है, तन मन धन गुरु, गुरु को सौंपो। क्यों सौंपे, क्या मतलब है इसका? अरे भाई, आत्मा तन मन धन तीनों अपना मान कर की तो फंसी हुई है।
गुरु कुम्हार शिष कुंभ है, गड़गड़ काड़े खोट, अंतर हाथ सहा कर ऊपर मारे चोट। गुरु कुम्हार शिष कुंभ है, गड़गड़ काड़े खोट, अंतर हाथ सहार कर ऊपर मारे चोट। तो बंधुओं, इस तरह आपके मस्तिष्क में जो उठने वाले विचार है, आपकी बुद्धि में जो जो ख्याल आ रहे हैं वो आपके नहीं है। सीधी सी तो बात है, आत्मा संकल्प विकल्प से परे है। इसी में पूरा जगत उलझ गया। आगे क्या बोल रहे हैं पता है? जह लग शुद्ध शरीर की नहीं सुमरण भाई। वाह, कह रहे हैं जब तक शरीर का शुद्ध है वो सुमरण नहीं है। ना सुख विद्या के पढ़े, ना सुख वाद विवाद, सहजो साथ सुखी कहे लागी शून्य समाध। डॉक्टर आपका उपचार आपके अनुसार नहीं करेगा, वो आपके अनुसार नहीं करेगा, अपने हिसाब से करेगा। इसलिए शून्य में जहाँ शरीर नहीं, मैंने कई बार अपने प्रवचन में जीवत मरिए भौजल तरिए का उल्लेख किया है। जब लग से शरीर की नहीं सिमरन भाई, जब तक शरीर की सुध है मन है। संतो तन खोजे मन पाया, तन ही मन है, इंद्री मन है, क्रियाएं मन है, ये सब मन है। आत्मा इनसे परे है। शब्द विहंगम चाले जावे जन कोई, नूर मिलाओ नूर में ऐसी लिव लाओ, नूर मिलाओ नूर में, क्या नूर है? आपकी आत्मा जो है वो ध्यान है, ये नूर है। जितने भी काम हो रहे हैं सब तो आत्मशक्ति से हो रहे हैं। मिलाओ नूर में, आप परमात्मा को नहीं जानते कैसे मिलाओगे? गुरु में मिला दो। गुरु सुरती सुरधेनु समाना। शब्द डोर लागी रहे तभी चढ़ जाओ, जगर मगर जहाँ जोते हैं वहां ध्यान लगाओ, झिलमिल झिलमिल नूर को नैनो दर्शाओ। गैब दृष्टि को खींच कर ताम है समाओ, कहे कबीर धर्मदास को दरगाह तब पाओ। वाह क्या बात है।
तभी तो गुरु के ध्यान को सर्वोच्च ध्यान बोला गया है। क्षमा चाहता हूँ, समय हो रहा है, कल पुनः मैं हाजिर हो जाऊँगा। थोड़ी साहिब।